Welcome back guys. तो आप में से काफ़ी सारे बंदे मेरे को कमेंट कर रहे थे कि डबल SNIPER अपडेट के बाद चल नहीं रहा, डबल SNIPER का कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स लाओ, डबल SNIPER कैसे चलाएं कैसे चलाएं, मतलब सब लोग परेशान हो चुके हैं गाइस, ठीक है, क्योंकि SNIPER का मतलब सारे बंदे को आदत लग चुका है।
अपडेट के
बाद डबल SNIPER में जैसे रिलोड आने लगे वैसे बंदे मतलब परेशान हो गए। तो गाइस मैं आज टॉप फोर ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स दूंगा जिसके मदद से आप डबल SNIPER को बहुत ही ईजिली चला पाओगे, इवन सिंगल SNIPER को भी डबल SNIPER की तरह ही चला पाओगे गाइस। ओके, तो डबल SNIPER का टिप्स जानने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखो। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर दो। अभी गाइस हमारे चैनल का हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, तो प्लीज़ हर एक दोस्तों के साथ शेयर कर देना गाइस वीडियो को, क्योंकि भाई समझ रहे हो ना, डिमोटिवेट सा लगता है गाइस, ठीक है। तो अभी अगर आप डबल SNIPER चलाते हो तो कुछ इस तरह से जो है रिलोड आता है, आप अपने फायर बटन को भी टैप करते हो फिर भी जो है मतलब SNIPER का गोली चलता नहीं है गाइस। और ये रिलोड ना बहुत पहले से जो है सारे गन में है गाइस, ठीक है, मतलब ऑल गन जैसे एम एटीन एट सेवन में जो है पहले से ही रिलोड आता है, और अभी जो है SNIPER में भी आ गया है अपडेट के बाद।
सारे गन
तो मैं तो बोलूँगा ये एक बहुत ही अच्छा चीज़ है, बट आपको मैं कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा जिसकी मदद से आप ईजिली जो है इसको ठीक कर सकते
सो गाइस डायमंड टॉपअप की बात आती है तो आप लोग भी सोच में पड़ जाते होंगे कि अभी हम लोग कहाँ से डायमंड टॉपअप। मैं जिस एप्लीकेशन का यूज़ करता हूँ उसके नाम है विंजो गोल्ड। तो विंजो स्टोर में आप लोगों को 15% ऑफ में जो है डायमंड टॉपअप कर सकते हो आप, और सबसे सस्ते रेट में आप यहाँ पे डायमंड टॉपअप कर सकते हो। ओके गाइस, इसके अलावा भी आप विंजो गोल्ड पे Free Fire के टूर्नामेंट खेल के भी पैसे अर्न कर सकते हो। अगर आप फिफ्टी रुपीज़ दे के खेलते हो एंड दो किल करते हो तो आप लोग को एट्टी रुपीज़ मिल जाएगा, मतलब थर्टी रुपीज़ का बेनिफिट। तो यहाँ पे जो है आप लोग Free Fire का टूर्नामेंट भी खेल सकते हो और यहाँ पे हैकर वैकर भी नहीं आते गाइस। तो उसके अलावा भी आप लोग यहाँ पे बहुत सारे ऐसे ईजी गेम है, क्रिकेट, क्राम, ऐसे गेम खेल के आप जो है इजीली अर्निंग कर सकते हो। उसके अलावा भी आप रेफर एंड अर्न करके अपने दोस्त को शेयर करके भी अर्न कर सकते हो मनी। तो जाओ एंड जाके डाउनलोड करो विंजो, लिंक डिस्क्रिप्शन में।
बढ़ते हमारा फर्स्ट टिप्स की हो तो हमारा जो फर्स्ट टिप्स है वो सिंगल SNIPER के लिए। सिंगल SNIPER आप कैसे डबल SNIPER की तरह चला सकते हो, जैसे मैं यहाँ पे चला रहा हूँ गाइस, देख सकते हो, मतलब इजीली जो है आप सिंगल SNIPER को ना डबल SNIPER की तरह ही चला सकते हो।
First blood.
जैसे जितने टाइम में आप डबल SNIPER को रिलोड करोगे उतने टाइम में आप सिंगल SNIPER से डबल गोली निकाल सकते हो गाइस, ठीक है ना।
Double kill.
तो देखो मैं किस तरह से चला रहा हूँ यहाँ पे, और थोड़ा सा मतलब मूवमेंट कर रहा हूँ गाइस, तो मूवमेंट भी इस पर हो जाएगा, बट ग्लू वॉल नहीं लगेगा आपको, मतलब एक जगह से फायर करना पड़ेगा। जैसे देखो गाइस बंदे को मतलब कवर लेने का मतलब ग्लू वॉल लगाने का भी टाइम नहीं मिलेगा गाइस, ठीक है, अगर आप इस तरह से थोड़ा सा प्रैक्टिस करते हो तो। देखो गाइस मैं किस तरह से चला रहा हूँ, सबसे पहले आप लोग खुद देख लो कि किस तरह से चल रहा है ये सिंगल SNIPER। और सीरियसली मेन चीज़ बताऊं तो ये सिंगल SNIPER ट्रिक जो है बहुत ही ज़्यादा एडवांस ट्रिक है, और आप इस ट्रिक को यूज़ करके ना बंदों को मतलब चुटकी में निपटा सकते हो।
Double kill.
एक गोली पड़ेगा SNIPER का, बंदा खत्म। तो आपको करना क्या है अभी मैं बताता हूं आप लोगों को गाइस। देखो आपको सिंगल SNIPER लेना है, आपको कहीं पे भी मिलेगा, रैंक पे भी आप यूज़ कर सकते हो उसको, कस्टम में भी यूज़ कर सकते हो, हर जगह पे आप जो है सिंगल SNIPER को कुछ इस तरह से चला सकते हो गाइस। बहुत ही आसान ट्रिक है।
आपको सिंगल SNIPER लेना है, रैंडमली जस्ट फायर करना है एंड तुरंत तुरंत आपको रिलोड करना है गाइस, ठीक है। जैसे देखो मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, तुरंत फायर कर रहा हूँ एंड तुरंत रिलोड कर रहा हूँ। जैसे रिलोड हो जा रहा है तुरंत रिलोड हो जा रहा है, मतलब जितने देर में आपका डबल SNIPER रिलोड होगा उतने तक आपका जो सिंगल SNIPER है वो भी रेडी हो जाएगा गाइस, ठीक है। तो आप इस ट्रिक को इस तरह से यूज़ कर सकते हो। फर्स्ट आपको जस्ट फायर करके रिलोड करना है, फर्स्ट फायर करना है, रिलोड करना है, फायर करना है, रिलोड करना है। इस तरह से जो है आप इस ट्रिक को यूज़ कर सकते हो। एंड एक गोली से ज़्यादा इस पे निकलेगा नहीं गाइस, ओके, मतलब रिलोड हो जाएगा गाइस, ओके। जैसे देखो यहाँ पे मैं एक शॉट कर रहा हूँ, पाँच हो रहा है, फिर से रिलोड कर रहा हूँ, ओके गाइस। आप यहाँ पे मेरा गन बॉक्स को देख सकते हो। तो इसी तरह से आपको इस ट्रिक को अप्लाई करना है। तो एक बार हमारा सेकंड टिप्स की ओर, तो हमारा जो सेकंड टिप्स है वो है गाइस डबल SNIPER के ऊपर। तो अभी आप लोग डबल SNIPER चलाओगे तो आप लोगों को तो पता ही है क्या हो रहा है गाइस, मतलब एक फायर करोगे तो रिलोड आ जाएगा कुछ इस तरह से गाइस। देख सकते हो यहाँ पे मेरा किस तरह से रिलोड आ रहा है। तो आप इस ग्लिच को कैसे फिक्स कर सकते हो मैं बताऊंगा गाइस, ओके। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहो, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग जो है SNIPER tips and tricks मैंने दिया है यहाँ पे, बहुत एडवांस टिप्स एंड ट्रिक्स है। तो देखो गाइस आपको करना क्या है, डबल SNIPER जैसे ही लेते हो तो है स्कोप वाला बटन से जूम करना है, मतलब ना कि आपको फायर बटन को होल्ड करके रखना है। देखो होल्ड करके पहला फायर कर दो, ठीक है। सेकंड टाइम जब आप जूम करोगे तब आपको स्कोप वाला बटन को दबाना है एंड जूम करना है गाइस, ओके। मतलब एक फायर करो then scope वाला बटन दबाओ, फिर स्विच करके फिर एक फायर करो, फिर स्कोप वाला बटन दबाओ, ऐसे ऐसे करना है गाइस, ओके। इससे क्या होगा, आपका जो गन होगा मतलब आपका जो SNIPER होगा वो रिलोड नहीं आएगा गाइस, वो मतलब एकदम परफेक्ट टाइम पे स्विच होगा गाइस, ओके। तो आप इस ट्रिक को यूज कर सकते हो, बहुत ही आसान ट्रिक है। आपको जस्ट फायर करना है, then scope वाला बटन दबाना है, फिर स्विच करके फिर फायर करना है एंड then scope वाला बटन दबाना है, ओके। तो एक बार तुम्हारा थर्ड टिप्स की ओर, तो हमारा जो थर्ड टिप्स है वो भी काफी ज़्यादा एडवांस टिप्स है। तो देखो गाइस आपको तो SNIPER चलाने के लिए सबसे पहले तो गाइस आपको कैरेक्टर स्किल लेना पड़ेगा। तो देखो ऐसा बेस्ट कैरेक्टर स्किल आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो आपको लॉरा का कैरेक्टर स्किल लगाना होगा, मतलब जो सांप शूटर है उसको लगाना ही पड़ेगा। एंड सेकंड आपको मारो कैरेक्टर स्किल लगाना है। मारो क्या करता है गाइस, आपका जो SNIPER का डैमेज होता है जितने लॉन्ग रेंज पे आप मारते हो उसका डैमेज बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है गाइस, ओके। एंड अभी आपको ये दो कैरेक्टर लगाना ही है। एंड थर्ड स्लॉट पे आप जो है मतलब आ, मैंने मैक्सिम लगाया है, बट मैक्सिम को आप चेंज करके मोको भी लगा सकते हो।
We all deserve the truth.
मोको से आपको मतलब फ़ायदा ये होगा कि आपको मतलब मार्क मिल जाएगा कि कहाँ पे मारना है आपको। अगर आपके पास एम एट टू भी होगा तो बहुत ही आसान हो जाएगा गाइस, ओके।
तो आपको ये तीन कैरेक्टर यूज़ करना है। अभी एक चीज़ मैं बता दूं, आपका जो कार 98 जेड होगा या फिर ओनली कार 98 होगा उसमें मतलब जो है रिलोड ट्रिक वर्क नहीं कर रहा ठीक से, तो आप जो है कार 98 चला सकते हो कुछ इस तरह से। देखो स्पीड से ही चला रहा हूँ मैं कार 98 यहाँ पे गाइस, ओके। तो आप जो है ये कैरेक्टर स्किल लगा के अगर डबल डैमेज वाला कार 98 है आपके पास तो आप जो है फायर करोगे तो आपका 200 के आसपास ही डैमेज देगा गाइस। मतलब लॉन्ग रेंज, जितना लॉन्ग रेंज पे जाओगे उतना डैमेज इंक्रीज करेगा गाइस मारो, ठीक है। तो मारो कैरेक्टर को लगा के जो है आपको कार 98 चलाना है एंड आपका डैमेज बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा गाइस, ओके। तो कार 98 आप चला सकते हो ये कैरेक्टर स्किल लगा के गाइस, बहुत ही ज़्यादा एडवांस कैरेक्टर स्किल है। तो एक बार तुम्हारा फोर्थ टिप्स की ओर, तुम्हारा जो चार नंबर टिप्स है वो है गाइस SNIPER प्लस एआर। तो आपको जो है इस चीज़ के लिए प्रैक्टिस करना पड़ेगा। देखो स्विच इतनी आसानी से नहीं होगा ये, बस आपको जो है दो तीन दिन प्रैक्टिस करना होगा ट्रेनिंग ग्राउंड में जाके। आपको जो है कोई सा भी एआर का गन रखना है सेकंड स्लॉट में एंड फर्स्ट स्लॉट में आपको SNIPER रखना है। तो फर्स्ट आपको जो है SNIPER से डैमेज देना है, then आपको स्विच करके एआर से डैमेज देना है। या फिर आप ऐसा भी कर सकते हो जो एआर होता है उसमें डिफॉल्ट वर्क करता है, तो सबसे पहले एआर से एक शॉट लगा सकते हो, then उसके बाद तुरंत स्विच करके एक SNIPER का शॉट मार सकते हो। इससे बंदा हंड्रेड परसेंट नॉक निकलेगा ही निकलेगा, क्योंकि डिफॉल्ट का एम तो एकदम परफेक्ट रहता ही है। तो आप अगर डिफॉल्ट एम करके सबसे पहले मतलब मारते हो एक शॉट, then तुरंत स्विच करके एक SNIPER शॉट मारते हो तो बंदा हंड्रेड परसेंट खत्म हो जाएगा। तो आप इस चीज़ को ज़रूर से ट्राई करना। अगर आपके पास सिंगल SNIPER नहीं चल रहा है आपका, तो आप जो है एआर के साथ SNIPER चलाओ, बहुत ही ओपी कॉम्बिनेशन होगा। और मैंने बहुत सारे ऐसे ट्रिक जो है ट्राई किया है, उसके बाद ही आप लोगों को बता रहा हूँ। तो प्लीज़ आप लोग थोड़ा सा प्रैक्टिस करना, then ये सब ट्रिक को अप्लाई करना एंड ट्राई करना गाइस, ओके। एंड आप लोग मेरा यकीन करो हंड्रेड परसेंट आपका ट्रिक अगर वर्क नहीं करता तो मेरा मतलब आप मेरे चैनल को अनसब्सक्राइब कर देना गाइज, और कुछ तो कर नहीं सकते तो अनसब्सक्राइब कर देना, ओके गाइज। एंड हमारा जो फिफ्थ ट्रिक है वो है guys single sniper plus gloo wall. इस टिप्स को जो है मतलब कस्टम के अंदर यूज कर सकते हो। सिंगल SNIPER मार के आप जो है ग्लू वॉल मार सकते हो आसानी से गाइज, ओके। तो अगर आप single sniper plus fast gloo wall लगाओगे तो आपका SNIPER कभी भी रिलोड नहीं आएगा और कस्टम के अंदर आप इजीली जो है मार सकते हो बंदों को। एक शॉट पड़ेगा जैसे ही SNIPER का डेढ़ सौ का, वैसे ही बंदा मतलब एकदम पूरा शांत हो जाएगा गाइस, ठीक है। तो आपको जरूर से प्रैक्टिस करना चाहिए इन सब ट्रिक का। ये जो पांच ट्रिक मैंने बताया है ये हंड्रेड परसेंट वर्किंग ट्रिक है गाइस SNIPER के ऊपर। तो आप लोग जो है जरूर से प्रैक्टिस करो एंड इस पे बेहतर बनते जाओ। एंड अगर आप double sniper without scope on करके मतलब स्कोप बटन को छोड़ के चलाते हो तो आपको थोड़ा सा वेट करके चलाना होगा, जिसपे मतलब बंदा भाग जाएगा। बट अगर आप स्कोप ऑन करके चलाते हो मतलब स्कोप वाले बटन को यूज़ करके, तो बंदा भाग नहीं पाएगा गाइस आसानी से। तो आप जो है ईजिली स्विच भी कर सकते हो। तो I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा, पसंद आए तो प्लीज़ शेयर कर देना। Bye bye guys.